Hello friends, welcome to our classes में बाय उपेंद्र पांडे का। इसमें जैसा कि आप लोग को applied mathematics थर्ड के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बात करने वाले हैं। यहाँ पे 50 प्लस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैसा कि आप लोग को देख पा रहे हैं स्क्रीन पे। तो यहाँ पे 50 प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आप 50 प्लस क्वेश्चन सही ढंग से सॉल्व कर लोगे तो हंड्रेड परसेंट है कि आशा है कि आप लोग को वहाँ पे पेपर में सही ढंग से अच्छा से अच्छा परफॉर्मेंस कर पाओगे। तो यहाँ पे जैसा कि आप लोग को देरी ना करते हुए मैं क्वेश्चन को दिखा रहा हूँ, देख पा रहे हैं जैसा कि आप लोग को फर्स्ट वाला क्वेश्चन, फर्स्ट वाला क्वेश्चन क्या बता रहा है आप लोग का, अब भी आप भी मैट्रिक्स ए दिए, ए बराबर इतना दे दिया गया आपका, ठीक। यहाँ पे एक क्वेश्चन सेकंड थर्ड, यहाँ पे आप लोगों को कोटि ज्ञात करनी है। कोटि कैसे ज्ञात किया जाएगा आप लोग को पता ही होगा, ठीक। यहाँ पे जैसा कि आप लोग को कोटि निकालना है, यानी सारे सब्जेक्ट का मैंने वीडियो बना चुका हूँ, तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में playlist की मैंने लिंक दे दिया है, तो वहाँ से अगर आप देखना चाहते हैं तो देख लीजिएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपको इन्वर्स व्युत्क्रम निकालने के लिए। व्युत्क्रम निकालने के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है, तो पाँच से सात नंबर का क्वेश्चन। तो यहाँ पे आप लोग को इन्वर्स निकालना, ये वाला क्वेश्चन ये वाला क्वेश्चन जरूर देख के जाना है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आप लोग को यहाँ पे आप भी यहाँ पे समीकरण टाइप का एक बराबर इतना दे दिया जाएगा, इतना बराबर इतना इतना, फिर उसके बाद आपको यहाँ पे एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालनी होगी, ठीक। यहाँ पे आप भी मैट्रिक्स के बेस पे आप के विधि से हल कीजिए एक्स और वाई जेड की वैल्यू, ठीक। तो वहाँ पे आप लोग को ये भी क्वेश्चन सही ढंग से देख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आइगन पर में, जो यहाँ पे आइगन फॉर्म में यहाँ पे वन माइनस क्या होता है पता ही है, A minus A minus lambda होता है इज इक्वल जीरो, तो यानी आइगन फॉर्म का ये होता है, ठीक। आइगन फॉर्म में लेके जाने पे वहाँ पे सारी वैल्यू रख दिया जाएगा तो और उसकी रैंक याद करिए कर ली जाएगी, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है सिद्ध कीजिए, सिद्ध कीजिए कि सदिश ए घात ए बराबर इतना है, बी बराबर इतना है, सी बराबर इतना है। तो एक घात स्वतंत्र, एक घात स्वतंत्र का फार्मूला आप लोग को पता ही है, K one X one plus K two X two plus K three X three is equal zero, यानी के वन की वैल्यू, के टू की वैल्यू, के थ्री की वैल्यू अगर सब समथिंग में सब की वैल्यू जीरो आएगी तो वो आपका एक घात स्वतंत्र होगा, ठीक। तो वहाँ पे आप लोगों की सही सही ढंग से पता ही होगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे कि आप लोग को देख पा रहे हैं स्क्रीन पे सातवां वाला क्वेश्चन, अभी बराबर इतना दिया गया तो आइगन वैल्यू ज्ञात कीजिए। यहाँ पे लेमडा वन की वैल्यू निकालनी है, लेमडा वन की वैल्यू, लेमडा टू की वैल्यू क्या कैसे निकलता है आप लोग को पता ही है। ए की वैल्यू इतनी है, ए की वैल्यू इतनी है और लेमडा ए माइनस लेमडा होता है इज इक्वल जीरो, ठीक। यहाँ पे ए की वैल्यू रख दिया जाएगा और लेमडा से घटाया जाएगा, घटाने के बाद आपका समीकरण कुछ टाइप का बन जाएगा और समीकरण बनने के बाद आप लोगों को सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पे जैसे कि आप लोग को आइगन फॉर्म निकालना है और आइगन वेक्टर यानी X one X two X three, ठीक। वहाँ पे दो टाइप का बनेगा, पहले एक्स वन वो लेमडा वन लेमडा टू की वैल्यू निकाल लीजिएगा और lambda one lambda two lambda three की वैल्यू रखने के बाद वहाँ पे वहाँ पे सारी वैल्यू पुट किया जाएगा, तो वहाँ पे लेके जाके आपका फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है जैकोबियन का। जैकोबियन का फॉर्म में यू बराबर एक्स की पावर वाई है तो curly cube U upon curly X square curly Y, ठीक। यहाँ पे आप लोग को यू जो ये एक बार दिया गया है ठीक तो यहाँ पे u बराबर इतना दिया है कि x की पावर y है, ठीक तो इसको क्या करना, पहले x को पहले x के रिस्पेक्ट में कर लेना है अवकलन, फिर उसके बाद फिर पुनः उसको अवकलन कर लेना, फिर उसके बाद y को, फिर x टाइप में ये पार्ट हो जाएगा और उसके बाद फिर इसी को, इसी वाले पार्ट को फिर x के रिस्पेक्ट में, फिर y के रिस्पेक्ट में, फिर x के रिस्पेक्ट में, तीनों की अगर वैल्यू यानी जो ये वाला फॉर्म है और ये वाला फॉर्म, अगर दोनों फॉर्म इक्वल आता है तो वो आपका जैकोबियन फॉर्म को सत्यापित करता है, मीन्स यहाँ पे आप लोग को प्रूव करना है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, जैसे कि आप लोग को देख पा रहे हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन दसवां वाला क्वेश्चन पूछा जाता है, यू बराबर इतना दिया गया है तो यहाँ पे आप लोग का ये भी क्वेश्चन सॉल्व करना है। ठीक, तो यहाँ पे क्या करना, लॉग को इधर भेज दिया जाएगा तो क्या हो जाएगा, लॉग को इधर भेज दिया तो वन अपॉन लॉग यू, यहाँ पे क्या करना, यूज बराबर पहले यक्स यहाँ पे फार्मूला अवकलन लग दिया जाएगा तो क्या हो जाएगा, one upon x cube plus y cube plus z cube minus three x y z. ठीक, यहाँ पे आपका इतना बन गया और इतना बनने के बाद आप लोग को हर अपान अंश वाला फार्मूला लगा देना, फार्मूला लगाने के बाद आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। ठीक, तो यहाँ पे आप लोग को एक्स के रिस्पेक्ट में, फिर वाई के रिस्पेक्ट में, जेड के रिस्पेक्ट में अवकलन करने के बाद आप लोग का फार्मूला बनने के बाद आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे कि आप लोग को देख पा रहे हैं इलेवंथ वाला, इलेवंथ वाला क्वेश्चन क्या कह रहा है, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, यदि यदि यक्स वाई जेड एन घात का समघाती फलन है तो यहाँ पे आप लोग को ये भी क्वेश्चन एकदम इजी क्वेश्चन है, एकदम मोस्ट इंपॉर्टेंट है और कई बार रिपीट किया गया है। ठीक, यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन और ये वाला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो ये क्वेश्चन सारे क्वेश्चन देख के जाएगा जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है बारह वाला, जैकोबियन का फॉर्म का है। यहाँ पे जैकोबियन फॉर्म पे पहले आप लोग को बनाना है, एक्स बराबर इतना दिया गया, वाई बराबर इतना, जेड बराबर इतना, तो यहाँ पे क्या करना है, Jacobian Jacobian x y z, ठीक, की वैल्यू ज्ञात करनी है आप लोग को। यहाँ पे जैकोबियन एक्स वाई जेड की वैल्यू क्या करना है, जैकोबियन फॉर्म का आपका फार्मूला पता ही है, ठीक, और एक्स वाई जेड की वैल्यू दी गई है। यहाँ पे एक्स को, यहाँ पे कर ली एक्स बराबर पहले थीटा के रिस्पेक्ट में होगा, फिर उसके बाद फाई के रिस्पेक्ट में होगा, फिर आर के रिस्पेक्ट में होगा, तो इसी के बेस पे आप लोग को सॉल्व कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पे, जैसे कि आप लोग को देख पा रहे हैं यहाँ पे u बराबर इतना, यू टू बराबर इतना, यू थ्री बराबर इतना, तो जैकोबियन फॉर्म में आप लोग को सॉल्व करना है। तो पहले जैकोबियन का फॉर्म बनाना है, श्रेणी बनाना है, और श्रेणी बनाने के बाद यहाँ पे जो जिसके रिस्पेक्ट में किया जाएगा उसके रिस्पेक्ट में करने के बाद आप लोग को लेकर जाके पुट कर दिया जाएगा और पुट करने के बाद सारी वैल्यू आ जाएगी। यहाँ पे आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, कई बार बता चुका हूँ, ठीक, वहाँ पे सारे लेक्चर्स यानी सारे क्वेश्चन की वीडियो बना चुकी है, बना चुका है। तो यहाँ पे केवल आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बता रहा हूँ, ठीक, ना कि सभी क्वेश्चन को सॉल्व करवाऊंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा कि आप लोग को देख पा रहे हैं चौदह वाला question, x plus y plus z बराबर यू, तो वाई प्लस जेड बराबर यू भी, ठीक, तो ये भी जैकोबियन का फॉर्म का क्वेश्चन है, ये भी एकदम मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फिर आता है त्रिगुण समीकरण, त्रिगुण समाकलन क्या क्या होता है, x plus y plus z d x d y d z. यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे कांस्टेंट की सारी लिमिट कितनी है, क्या है, कांस्टेंट है, ठीक। तो यहाँ पे आप लोग को एक्स पहले, पहले क्या होती है, पहले डी जेड की निकाला जाता है, डी जेड चलता है, फिर उसके बाद डी वाई चलता है, फिर उसके बाद डी एक्स किया जाता है, ठीक। यहाँ पे अलग अलग करने के बाद समाकलन किया जाएगा और अलग अलग समाकलन करने के बाद आपका लास्ट में फाइनली आंसर हो जाएगा, ठीक। और यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा कि आप लोग को देख पा रहे हैं, यहाँ पे ये क्वेश्चन थोड़ा रॉन्ग कर दिया गया है, वन टू है, ठीक, जीरो टू एक्स है, ठीक, क्या है, y square plus x square है, ठीक, यहाँ पे, ठीक, और d y by d x. अब यहाँ पे क्या किया जाएगा, यहाँ पे कांस्टेंट भी है और यक्स और वहाँ पे ये भी है, तो यहाँ पे आप लोग को क्या किया जाएगा, अपोजिट डायरेक्शन, अपोजिट डायरेक्शन चलता है। पहले जो वाई वाला, वाई वाला टर्म होता है, मीन्स यहाँ पे जो एक्स वाला टर्म लिमिट होती है एक्स की हो जाती है और वाई वाली लिमिट एक्स वाई की हो जाती है, ठीक। तो उसी के बेस पे आप लोग को ये भी सॉल्व कर लेना है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा कि आप लोग को देख पा रहे हैं सत्रह वाला क्वेश्चन, सत्रह वाला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, डी वाई बाई बराबर d x upon d y by d x upon is equal one plus x plus y plus x y को हल कीजिए। यहाँ पे यथायथ वाला समीकरण मीन्स यहाँ पे जो समय अवकल समीकरण का है वो भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पे आप लोग ये सॉल्व कर लीजिएगा। ये भी क्वेश्चन उसी में से ये है, वन अपॉन ई की पावर एक्स प्लस यहाँ पे d y by d x को अलग कर लेना, अलग करने के बाद आप लोग को समाकलन कर लीजिए, नेक्स्ट आंसर आ जाएगा, ठीक। यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे उसी के बेस पे ये भी क्वेश्चन है एक्स प्लस वाई स्क्वायर का, यहाँ पे एक्स प्लस वाई स्क्वायर का होल स्क्वायर का फार्मूला लगा देना है, ठीक। फार्मूला बनाने के बाद यहाँ पे अलग कर लिया जाएगा, यानी पृथककरणीय कर लिया जाएगा, d y by d x को अलग कर लिया जाएगा, ठीक, डी एक्स को अलग कर लिया जाएगा, डी वाई को अलग कर लिया, अलग अलग करने के बाद आपका फाइनल आंसर, अवकल समाकलन करने के बाद फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है बीस वाला, बीस वाला भी उसी बेस पे लगने वाला है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है इक्कीस, इक्कीस का भी एकदम ईजी क्वेश्चन है, यहाँ पे एकदम ईजी क्वेश्चन है, d y by d y x अलग अलग कर लिया जाएगा, ठीक, डी एक्स वाला अलग कर लिया जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पे बाईस वाला, d x upon d y by d x plus two y tan x बराबर साइन एक्स, यहाँ पे ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक। और जितने भी अवकलन के सूत्र बता रहे, मीन्स यहाँ पे जो आपका फार्मूला है, ठीक, जितने भी फार्मूला फार्मूला मोस्ट इंपॉर्टेंट है और फार्मूला रट के जाइएगा, ठीक, तभी आप लोग को सही ढंग से सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है d square plus d minus y, तो यहाँ पे सी एफ और पी आई निकालना है, सी एफ और सी एफ, सी एफ और पी आई निकालना है, तो यहाँ पे आप लोग को ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी इसी में का है। सी एफ और पी आई निकालने के बाद यहाँ पे एम वन एम टू की वैल्यू निकल आ जाएगी, ठीक, फार्मूला बेस पे लग जाएगा। ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एक्स यहाँ पे एक्स लॉग एक्स है, ठीक, और यहाँ पे A y log y log x हो जाएगा। यहाँ पे दोनों क्वेश्चन को मोस्ट इंपॉर्टेंट समझ के सॉल्व कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है फलन, फलन एफ ऑफ एक्स की पावर एक्स के लिए यहाँ पे फूरियर सीरीज, यहाँ पे फूरियर सीरीज का वैल्यू मैंने बताया था सम का और विषम का, सम और विषम का क्या वैल्यू निकलती है, विषम की वैल्यू क्या निकलती है, यहाँ पे ए जीरो की वैल्यू नहीं निकलती है, ठीक, ए एन की वैल्यू निकलती है और बी एन की वैल्यू निकलती है, ठीक। और जहाँ पे आप लोग को नहीं, विषम वाले में केवल बी एन की वैल्यू निकलती है और सम वाले में ए जीरो और ए एन की वैल्यू निकलती है, आप लोग को पता ही है, ठीक, पता है आप लोग को मैंने बताया था। और ये फार्मूला, ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आप लोग को सम है विषम है, आप लोग खुद ही सुनिश्चित कर सकते हैं, ठीक, यहाँ पे क्या है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यक्स कॉस टी, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सम और विषम दोनों निकलेगा, मीन्स यहाँ पे ए जीरो की वैल्यू निकलेगी और ए एन की वैल्यू निकलेगी और बी एन की वैल्यू निकलेगी, ठीक। तीनों का फार्मूला पता ही होगा आप लोग को, आई होप पढ़े भी होंगे सही ढंग से और मैंने पढ़ाया भी था, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है f of x, f of x इज इक्वल एक x cos x phi minus phi to pi, ठीक, एक्स प्लस एक्स स्क्वायर। यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे एफ ऑफ एक्स की वैल्यू क्या दिया है, limit x plus x square, ठीक, यहाँ पे फोरियर सीरीज ज्ञात करना है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है उनतीस वाला, तो ट्वेंटी नाइन, यदि एक लीप वर्ष में रेडमोली रेडमोली चुना जाता है तो वहाँ पे चुने इकत फिफ्टी थ्री रविवार होने की प्रायिकता। यहाँ पे प्रायिकता का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला और ये वाला ये वाला, ठीक। एक बार एक थैले लाल गेंदे, एक थैले में लाल गेंदे, सफ़ेद सात गेंदे और चार लाल काली गेंदे, तो यहाँ पे तीन गेंदे निकालने की प्रायिकता। यहाँ पे तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हर बार क्वेश्चन इसी बेस पे सारा क्वेश्चन पूछा जाता है प्रायिकता का, ठीक। प्रायिकता का एक ये लीप वर्ष का हो जाता है, एक लाल गेंदे पीले गेंदे हो जाती हैं और एक सिक्के हो जाते हैं और एक पासे के आ जाता है, ठीक, जैसा कि आप लोग को देख पा रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में पासा वाला। यहाँ पे चारों पाँचों क्वेश्चन प्रायिकता वाला एकदम सही ढंग से सीरीज से या फिर जो भी आप लोग जहाँ से देखे होंगे और आई होप कि कोई भी बच्चे सॉल्व भी कर लेंगे, ठीक। तो यहाँ पे मैं सॉल्व नहीं करवाऊँगा, यहाँ पे सारे क्वेश्चन को मैंने सॉल्व करवाया था एकदम ईजिली ढंग से, ठीक। ना पता हो तो आप लोग को डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, वहाँ से आप लोग देख लीजिएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, जैसा कि आप लोग को यहाँ पे देख पा रहे हैं, यदि प्रत्येक दस दस आने वाले जहाज़ों में चार चार क्षतिग्रस्त हो जाते हैं तो पाँच आने वाले जहाज़ों की में से कम से कम चार सुरक्षित आने वाली प्रायिकता, ठीक। ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फिर मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्या है आप लोग का लाप्लास, लाप्लास नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, लाप्लास का ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एकदम फार्मूला के बेस पे रख लीजिएगा, ठीक। जितने भी क्वेश्चन देख पा रहे हैं आप लोग को, या ई के पावर टू, ई के power two t cos three t, यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन लाप्लास के देख पा रहे हैं, यहाँ पे सारे क्वेश्चन को एक स्टेप बाय स्टेप करके सब लोग सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक। सॉल्व करने के बाद यहाँ पे आप लोग को इसी के बेस पे सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक में यहाँ पे पी प्लस वन के रूप में पूछा जाता है, यहाँ पे एक question L T minus one upon one upon S plus one पूछ लिया जाएगा और यस स्क्वायर प्लस वन, ठीक। यहाँ पे आप लोग को इस टाइप का क्वेश्चन देख के बाद घबराना नहीं है, एकदम ईजी तरीके से उसी के बेस पे जैसे ये क्वेश्चन लगेगा वैसे इसी लगे वो भी लगेगा। यस की बेस पे अगर हम पी रख दिया जाए तो कोई वैल्यू हमारी पुट अलग हो जाएगी, नहीं होगी ना, तो उसी के बेस पे ये भी क्वेश्चन आ जाता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, जैसे कि आप लोग को ये भी क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन और ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक। यहाँ पे जो D two D two y upon D x two का फार्मूला क्या होता है, x upon x mi x minus one, ठीक, ऐसे समथिंग में कुछ टाइप का होता है, ठीक। वहाँ पे समीकरण बनने के बाद बाद आप लोग का आंसर आता है, ठीक। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आता है फोर्टी फोर, फोर्टी फोर यह अवकल समीकरण वाई डैश, यहाँ पे डैश का वैल्यू क्या होती है, यहाँ पे दो बार डिफ्रेंशिएट किया गया, यहाँ पे एक बार डिफ्रेंशिएट किया गया, ठीक। तो उसी के बेस पे आप लोग को ये लाप्लास रूपांतरण का वाला लाप्लास रूपांतरण वाला कुछ क्वेश्चन है, ठीक। तो यहाँ पे ये भी क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पे under root three minus three by two, ठीक। यहाँ पे ये भी क्वेश्चन है, यहाँ पे वन बाई टू की वैल्यू ज्ञात करने के लिए आप लोगों को क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, one upon under root, one upon under root का मान ज्ञात करने के लिए पूछ लिया जाता है। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन, ठीक, और ये वाला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जाके देख लीजिएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा कि आप लोग को देख पा रहे हैं यहाँ पे forty six, forty six, forty six क्या पूछा जाता है, बीटा गामा, बीटा और गामा फंक्शन का, बीटा गामा फंक्शन का केवल एक आप लोगों को फार्मूला रट के जाना है, ठीक। हो सकता है बीटा गामा का फंक्शन अब ये फार्मूला पूछ लिया जाए और फार्मूला के बेस पे आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे लिमिट ज़ीरो टू वन एक्स की पावर सिक्स है, ठीक। तो यहाँ पे क्या करना है, एकदम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट क्या एकदम ईजी तरीके से क्वेश्चन लगने वाला है, ठीक। यहाँ पे एक्स पावर सिक्स को क्या करना है, समथिंग में कुछ टी वगैरह मान लेना, टी वगैरह मानने के बाद यहाँ पे आप लोग का जो टी की वैल्यू एक्स की वैल्यू पुट किया जाएगा, तो वैल्यू करने के बाद यहाँ पे समाकलन कर लिया जाएगा, ठीक, आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, जैसा कि आप लोग को zero to under root zero to minus pi by two है, ठीक, तो टेन इनवर्स एन की पावर एक्स है डी एक्स बराबर, यहाँ पे प्रतिलोम अवकल समीकरण का क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक, ये भी क्वेश्चन आप लोग को देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा कि आप लोग को देख पा रहे हैं, दो क्वेश्चन यहाँ पे है 49 और 50। यहाँ पे sine two t sine three t का लाप्लास रूपांतरण, यहाँ पे फार्मूला के बेस पे अगर आप लोग का फार्मूला साइन टू टी का फार्मूला और साइन थ्री टी का फार्मूला पता होगा तो आप लोग एकदम ईजिली ढंग से सॉल्व कर ले जाओगे, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, यहाँ पे ए बराबर इतना दिया गया तो परमेय कैले हैमिल्टन प्रमेय, कैले हैमिल्टन प्रमेय का मोस्ट इंपॉर्टेंट है जैसा कि आप लोग को बताया गया, ठीक। यहाँ पे क्या करना है, कैले हैमिल्टन प्रमेय को आप लोग को जैसा कि पढ़ाया भी गया था सही ढंग से, यहाँ पे ज़ीरो ए माइनस लेमडा से वैल्यू की पुट किया जाएगा, ठीक, करने के बाद और आपका समथिंग में लेमडा की यानी स्क्वायर का कुछ समीकरण बन जाएगा, यानी sir lambda cube plus three lambda plus five square हो जाएगा, lambda plus five is equal zero, ठीक, यहाँ पे इस टाइप का बन जाएगा। तो फिर यहाँ पे लास्ट वाले में आई समथिंग में ले लिया जाएगा, फिर उसके बाद लेमडा क्यूब की वैल्यू यानी A lambda is equal A is equal lambda हो जाएगा, तो ए की वैल्यू यहाँ पे लेमडा, तो यहाँ पे ए को तीन बार गुणा किया जाएगा, गुणा करने के बाद यहाँ पे सारी वैल्यू लिख दी रख दिया जाएगा, और रखने के बाद यहाँ पे आपका वैल्यू सारी वैल्यू जीरो आ गई, जीरो आ गई तो वो कैले हैमिल्टन प्रमेय को सत्यापित करता है, ठीक, सारी वैल्यू, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा कि आप लोग को सब लोग को पता ही होगा आप लोग को, तो बस गाइस आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि सभी बच्चों का डाउट क्लियर हो चुके और इसी टाइप के सारे क्वेश्चन को पढ़ के जाइएगा, ठीक। लाप्लास वाला क्वेश्चन और जैकोबियन वाला क्वेश्चन इसी में से ज़्यादा से ज़्यादा तीन ही टाइप चार पाँच टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक। और बाकी आप लोग को आप भी मैट्रिक्स वाले में, मैट्रिक्स वाले में क्वेश्चन बदल सकता है, केवल टाइप आप लोग इसी ढंग से पढ़ लीजिएगा, ठीक। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।